जय माता दी। स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से। दोस्तों, अगर आप अपनी लाइफ में कुछ नया सीखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को ज़रूर दबाएँ। दोस्तों, नवरात्रि का पावन पर्व माँ आदिशक्ति दुर्गा को समर्पित है। नवरात्रि में माता रानी के नौ स्वरूपों का पूजन किया जाता है। नवरात्रि के दिनों को बहुत ही शुभ माना जाता है। शास्त्रों में एक ऐसी चीज के बारे में बताया गया है जिसे नवरात्रि में घर लाने से माँ की असीम कृपा मिलती है। नवरात्रि में बिना पूजा, बिना व्रत के भी सिर्फ एक यह चीज अगर आप अपने घर ले आते हैं तो इससे माता रानी अति शीघ्र ही प्रसन्न हो जाती हैं और माता रानी की असीम कृपा प्राप्त होती है। आज की इस वीडियो में हम आपको धर्मशास्त्रों में बताई गई इस एक गुप्त चीज के बारे में बताने जा रहे हैं। माँ की प्रिय यह चीज नवरात्रि के दौरान घर में लाने से विशेष लाभ होता है, क्योंकि इन नौ दिनों में माता रानी का घर में वास होता है और जब यह चीज आप घर लाकर माँ को अर्पित करते हैं तो इससे माता रानी की कृपा से धन भी चुंबक की तरह खिंचा चला आता है। कहते हैं नवरात्रि माँ की कृपा प्राप्त करने के लिए सर्वश्रेष्ठ होते हैं, क्योंकि इन नौ दिनों में माता रानी धरती पर ही वास करती है और इन नौ दिनों में माँ का पूजन करने या माँ की यह प्रिय वस्तु माँ को भेंट करने से माँ अति शीघ्र ही प्रसन्न हो जाती हैं और अपने भक्तों के सभी कष्टों को दूर करती हैं। पूरे साल भर माँ का पूजन करने से माँ इतनी प्रसन्न नहीं होती जितने नवरात्रि के दौरान पूजन करने से हो जाती हैं। दोस्तों, नवरात्रि में भक्त माता रानी को प्रसन्न करने के लिए अलग-अलग उपाय करते हैं। आज हम आपको एक ऐसी चीज़ के बारे में बताने जा रहे हैं जिसे आप अगर नवरात्रि के दौरान अपने घर में ले आएंगे तो इससे आपको माता रानी की असीम कृपा प्राप्त होगी। यह एक वस्तु धन को चुंबक की तरह खींचती है। दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को हिट अवश्य करें, जिससे हमारी सभी नई वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको फ्री में सबसे पहले मिल पाए। और कमेंट बॉक्स में जाकर जय माता दी अवश्य ही लिखें। दोस्तों, धन दौलत की आवश्यकता प्रत्येक व्यक्ति को होती है, लेकिन धन सभी के पास आसानी से नहीं आ जाता। धन सुखपूर्वक जीवन जीने का महत्वपूर्ण साधन है, इसलिए प्रमुख धर्म ग्रंथों से लेकर तंत्र शास्त्रों तक में एक ऐसी चीज के बारे में बताया गया है जिसे अगर आप नवरात्रि के दौरान अपने घर ले आएंगे तो इससे आपको माता रानी की कृपा से धन का लाभ होगा और धन संबंधी सभी समस्याएं दूर हो जाएंगी। यह एक वस्तु पैसे को अपनी तरफ चुंबक की तरह खींचती है और यह चमत्कारी वस्तु है कमल गट्टा।
दोस्तों, कमल के पांचों अंग में देवी कमला का वास होता है। देवी कमला को कमल का हर एक अंग प्रिय है, लेकिन इन्हें सर्वाधिक प्रिय है कमल का बीज अर्थात कमल गट्टा। यह बाजार में आसानी से मिल जाता है। मंत्र जाप के लिए इसकी मालाएं भी बनाई जाती हैं। दोस्तों, नवरात्रि के नौ दिन त्रिदेवियों, ऊर्जा की देवी माँ काली, धन की देवी माँ लक्ष्मी और विद्या की देवी माँ सरस्वती को समर्पित होते हैं। माँ लक्ष्मी और माँ सरस्वती का तो आसन ही कमल का पुष्प होता है और कमल गट्टा माँ महाकाली को भी अति प्रिय है। इसलिए नवरात्रि के पावन दिनों में त्रिदेवियों यानी कि माँ दुर्गा की असीम कृपा प्राप्त करने के लिए आप कमल गट्टे को अपने घर अवश्य ही लाएं। कमल गट्टा कमल का बीज होता है और यह काले रंग का होता है। कमल गट्टे के बारे में शास्त्रों में कहा गया है कि जिस स्थान पर कमल गट्टा होता है वहाँ माँ लक्ष्मी का वास होता है। इसलिए नवरात्रि के पावन पर्व पर आप पाँच या सात कमल गट्टे के बीज लाएं। इन्हें आप एक लाल रंग के धागे में पिरोएं। इसकी एक माला बनाकर आप माता रानी को यह माला अर्पित करें। आपको यह माला माता रानी को पहनानी है। धर्मशास्त्रों के अनुसार कमल गट्टे की माला माँ को पहनाकर पूजा करने से घर में सदैव सुख, शांति व समृद्धि बनी रहती है और माता रानी की असीम कृपा प्राप्त होती है। कमल गट्टे से कई अलग-अलग उपाय भी किए जाते हैं। धन संबंधी समस्या को दूर करने के लिए, राजा जैसा जीवन प्राप्त करने के लिए, संपूर्ण धन लाभ के लिए कमल गट्टे का नवरात्रि में रोजाना माता रानी को भोग अवश्य ही लगाना चाहिए। भोग लगाने के लिए आप एक कमल गट्टा लें, यानी कि एक कमल गट्टे का बीज लें, इसे शुद्ध घी में भिगो दें। अब आप गाय के गोबर का एक उपला लें, उसे गैस पर रखकर सुलगा लें। अब इस उपले पर आप थोड़ा सा कपूर रखें और थोड़ा सा शुद्ध घी डालें। कपूर जलाने के पश्चात आप दो लौंग के जोड़े घी में भिगोकर आप कपूर पर अर्पित करें। फिर घी में डूबे हुए इस कमल गट्टे को भी आप कपूर पर रख दें और माता रानी से भोग स्वीकार करने की प्रार्थना करें। ऐसा करने से माता रानी की कृपा से संपूर्ण धन लाभ होता है और व्यक्ति राजा जैसा जीवन जीता है। अगर आप चाहते हैं आपके घर में सदैव माँ लक्ष्मी का स्थिर वास हो, तो आप 108 दाने की कमल गट्टे की माला अपने घर लाएं। इस माला को पानी से अच्छी तरह से धोएं और इस पर आप कुमकुम और हल्दी से तिलक करें। फिर धूप दीप दिखाकर इस माला को आप माँ लक्ष्मी जी को अर्पित करें।
आपके घर अगर माता रानी की बड़ी प्रतिमा या तस्वीर है तो यह माला आप माता रानी को पहना दें, या फिर आप माता रानी के चरणों के पास एक लाल रंग का कपड़ा बिछाकर उसके ऊपर इस माला को रख दें और इस माला को सदैव माँ लक्ष्मी जी के पास ही रखा रहने दें। माना जाता है इस उपाय को करने से माँ लक्ष्मी जी का घर में सदैव स्थिर वास रहता है और जिस जगह माँ लक्ष्मी का वास होता है वहाँ कभी भी धन की कोई कमी नहीं होती। दोस्तों, माता रानी की असीम कृपा प्राप्त करने के लिए आप कमल गट्टे की माला पर माता रानी के इस मंत्र का जाप करें। इसके लिए आप 108 दाने की कमल गट्टे की माला घर लाएं और नवरात्रि में प्रतिदिन आप माता रानी के इस मंत्र की कम से कम एक माला का जाप अवश्य ही करें। मंत्र है ओम ऐं ह्रीं क्लीं चामुंडाय विच्चे, ओम ऐं ह्रीं क्लीं चामुंडाय विच्चे। इस मंत्र का जाप करने से माता रानी की असीम कृपा प्राप्त होती है, शत्रुओं पर विजय प्राप्त होती है और धन, विद्या, बुद्धि का वरदान प्राप्त होता है। माता रानी की कृपा से जीवन में चल रही परेशानियां दूर हो जाती हैं। दोस्तों, नवरात्रि में माँ लक्ष्मी की कृपा प्राप्त करने के लिए, अटूट धन संपत्ति प्राप्त करने के लिए नवरात्रि के दौरान रोजाना माँ लक्ष्मी के इस मंत्र का कमल गट्टे की माला पर जाप अवश्य ही करना चाहिए। इस मंत्र का जाप करने से अटूट धन संपत्ति की प्राप्ति होती है। मंत्र इस प्रकार है: श्री जगत प्रसूते नमः, श्री जगत प्रसूते नमः। इस मंत्र का जाप करने से माँ लक्ष्मी की कृपा प्राप्त होती है और धन संबंधी समस्या दूर होती है। दोस्तों, अगर आपके व्यापार में गिरावट आ रही है, व्यापार में उन्नति नहीं हो रही, व्यापार मंदा चल रहा है, तो आप नवरात्रि के पावन पर्व पर किसी भी दिन एक कमल गट्टे की माला लाएं। इसे पानी से अच्छी तरह धोएं, इस पे गंगा जल का छिड़काव करें। फिर कुमकुम हल्दी लगाकर धूप दीप दिखाकर इसका पूजन करें। अब इस कमल गट्टे की माला को अपनी दुकान पर ले जाएं। अपने व्यापार स्थल पर, साफ स्थान पर या आपका जो व्यापार स्थल में मंदिर हो वहाँ पर एक लाल रंग का कपड़ा बिछाएं। कपड़े के ऊपर आप कमल गट्टे की इस माला को बिछाकर रख दें। फिर इस माला के ऊपर आप माँ लक्ष्मी का चित्र स्थापित कर दें और फिर रोजाना दोनों समय माँ लक्ष्मी जी के सामने धूप दीप दिखाकर उनका पूजन करें। ऐसा करने से व्यापार में आ रही गिरावट दूर होती है और व्यापार अच्छा चलता है। दोस्तों, घर से हमेशा के लिए दरिद्रता को दूर करने के लिए आप नवरात्रि की महाअष्टमी या महानवमी के दिन, जिस भी दिन आप कन्या पूजन कर हवन करते हैं, उस दिन आप का 108 कमल गट्टे लें और हवन में इन 108 कमल गट्टों की आहुति दें। ऐसा करने से माता रानी प्रसन्न होती हैं और धन संबंधी समस्याएं समाप्त हो जाती हैं। ऐसा करने से घर से गरीबी और दरिद्रता हमेशा के लिए दूर हो जाती है। उम्मीद है आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई होगी। प्लीज़ लाइक करें, हमारी इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स और रिश्तेदारों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, जिससे वह भी इसका लाभ उठा सकें। हमारी और भी वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching. Radhe Radhe, जय माता दी।